भारत में चाय को नेशनल ड्रींग की रुप में पहचाना जाता है दुनिया में भारत उन देशों में शुमार है, जहां चाय का सेवन सबसे अधिक किया जाता है भारत में चाय सिर्फ एक किसम कि नहीं, बलकी कई तरह से बनती है जैसे ग्रीन टी, ब्लैक टी, आइस टी, हर्बल टी, आदी लेकिन एक और नई तरह की चाई इन दिनों चर्चा में है जिसका नाम है ब्लू टी जी हाँ, अनी चाई की तरह इसके भी अनिक फाइद है हाला की इस चाई के बारे में बहुत कम लोग अभी तक जानते हैं तो आईए आज जान लेते हैं क्या ही ब्लू टी और उसके फाइदे ब्लू टी को नीली चाई और बटरफलाई टी भी कहा जाता है इसे बनाने के लिए बटरफलाई फ्लाइर का इस्तमाल किया जाता है ब्लूटी बनाने के लिए एक कप पानी ले उसे हलका सा गुनगुना कर 4-5 बटरफलाई फ्लाइर डाले और थोड़ी देर अच्छे से उभाले इसके बाद चाई में शहद मिलाएं और गर्म चाई आपके तयार है आएए जानते हैं ब्लूटी से होने वाले फाइदे पहला इम्टी बुस्टर ब्लूटी इम्टी बुस्टर के तोरपर भी काम करते हैं इसे पीने से एनरजी मिलती है साथ ही ठकान महसूस नहीं होती है इसमें मौजूद खुश्बू दिमाग को तरो ताजा रखती है दूसरा वजन गटाए इसमें मौजूद तत्व मेटाबॉलिजम को बढ़ाते हैं और फेड बंड करने में मददकार होते हैं जिससे आपका व मौड भी खराब हो जाता है और इंसान दीरे-दीरे डिप्रेशन में जाने लगता है ब्लूटी की महक और इसकी सेवन से डिप्रेशन कम करने में मदद करता है इसकी महक से मौड भी अच्छा होता है चोथा माइग्रेन दर्द लगातार माइग्रेन दर्द होने से किसी भी काम में मन नहीं लगता है इसलिए दर्दों को कम करने के लिए अब ब्लू टी का 7 कर सकते हैं इसे मौझूद तत्व से माइगरिन दर्द में आराम मिलता है इतना ही नहीं ब्लू टी का 7 आप नोर्मल सिर्दर्दी के दुरान भी कर सकते हैं पाजवा, जुडियों को करे कम जी हाँ, अर समय आपके चेहरे पर जुडिया आल गई है, तो आप ब्लू टी का 7 करे इसके नियमीच 7 से चेहरे पर बढ़ रही जुडिया, फाइन लाइन्स को कम और ठीक करने में मदद करेगी छटा, बालों को मजबूत बनाए ब्लू टी के 7 से बालों की समस्या में राहत मिलती है, बाल मजबूत होते हैं, इसमें एंटी ओक्सिडेंट्स, खनिश्टत्व और मिनरल्स अधिक मातरा में पाये जाते हैं, जिससे बालों को जरूरी पोशन मिलता है साथवा, आखों को बनाए स्वस्थ चोटी उम्र से ही बच्चों को चश्मे लग चाते हैं, विशिशगी की माने तो आप उन्हीं यह थोड़ी मातरा में दे सकते हैं, उस दिन देकर भी देख ले कि बच्चों को कोई अन्य समस्या तो नहीं हो रही इसके सेवन से आखों की रोशनी बढ़ने में मदद होती है, आखों की ठकावट और सूजन भी कम होती है वैब दुनिया की सभी से अपील है कि भीड भार से बचे, मास्क पहने वा सैनिटाइजर का इस्तमाल करे, साथ ही सोशल डिस्टंसिंग का पूरा पालन करे करे कि भालन करे आखों का इस्तमाल करेंगा पूरा करेंगा था है